गुद मॉनिंग एव्रिवान क्या हाल चाल सब बढ़िया यहां पर भी सब ओके हैं बढ़िया तो नहीं कहूंगी क्योंकि इस वक्त अभी दिया को फीवर हलका है पर ठीक हो चुका है पहले से काफी बेटर है पर जैसे होता है ना फीवर का कभी चड़ता है कभी उतरता है व उस पर वर्क करना है तो आज से उनका डाइट शेड्यूल चेंज किया है थोड़ा सा पराथे विल्कुल बंद चाय आल्मोस्ट कम मतलब कम तो वैसे एक ही पीते हैं वो दिन भर में पर उसमें भी पानी वाली चाय जादा दे रही हूं दूद वाली कम दे रही हूं क्योंक अगर दूद देना पड़ा तो डबल टोन देंगे कुछ कुछ चेंज शुरू कर दिये हैं थोड़ी सी पॉजिटिविटी आई है आज आई इन दे सेंस अंदर से फील हो रही है क्योंकि मुझे अभी नहीं बताना था एक्चली वैसे अभी नहीं शेर करना था थोड़ा सा किसी ने गाइडेंस दी है कि आपको क्या करना चाहिए जिससे घर के अंदर पॉजिटिविटी बनी रहे और जो नेगिटिविटी है वो दूर हो जाए तो जैसे ही मैंने उसे इंप्लीमेंट किया इवन इंप्लीमेंट भी नहीं किया था मैंने सिर्फ उसको अंदर से ओके किया था कि अच्छा ठीक है करने में कोई हर्ज नहीं है लेट्स ट्राइ तो वो एक ट्राइ का जो एक थोट आया कि हाँ हमें कोशिश करने में क्या हर्ज है वो चीज आई ना तो वो वैसे ही दिमाग में एक पॉजिटिविटी आ गई कि नई हमारा कुछ जानी रहा एक बंदे ने एक चीज बोली है कि आप ऐसे करके देखो तो आपके अंदर की जो नगटिविटी है या घर के अंदर कुछ नगटिविटी है तो आपको फील होगा कि वो सब चली गई है तो वो feel होना ही बहुत बड़ी बात होती है नहीं तो कुछ नहीं भी होता न तो भी हम अंदर बैठा लेते हैं कि यार कुछ गलत है यार कुछ गलत है वो moment heat of the moment में भी चीजे होती है कई बार गलत हो जाती है बट ठीक है मुझे एक काफी बेटर लग रहा है अंदर से एक positivity feel हो रही है मैं उसको बहुत strongly बोल रही हूँ कि आज का जब दिन चड़ा सूरज निकला तो जो रात को chanting की थी जो prayers की थी उसके बात बहुत cool लग रहा है mentally और physically भी मेरे को थोड़ा सा फिट लग रहा है क्योंकि normally क्या होता है सुबह सुबह आपने देखा मेरी हालत कैसे होती है उठा ही नहीं चाहता चाह भी ये बना के देते है तो अभी आज से थोड़ा सा चेंज अपने में भी किया है कि अगर मैं उठ गई हूँ सुबह तो फिर मैं दुबारा नहीं सूथी उठ गई तो उठ गई उठ के अपना कामवाब करने लग जाओ नहीं होगा तो ऐसे आलती पालती लगा के बस थोड़ी दर बैढ़ जो कमर सीधी कर लो कुछ चेंज अपने में भी करना शुरू किया है क्योंकि खाली उपरी हवाओं को चेंज करने से नहीं होता खुद के अंदर भी चेंज करना कड़ता है तो अपने आप में भी किया है इनका भी किया है दिया का भी किया है समरित के लिए भी चेंजेस की हैं, उसको भी आज जल्दी उठाया है, नहीं तो बार-बार एक एक बज़े तक सूता रहता है, रात को सूता नहीं, तो अब उठा दिया है उसको, थोड़ा सा फ्रेश होगा, प्रेश घरा करेगा, तो उसके बाद उसको नाश्ता कराऊंगी, इन दोनों ने नाष्ता कर लिया है, क्योंकि दिया न्याप दुखाई ले थी तो उसको जल्दी नाष्ता करवाना था तो चाय के साथ ही दे दी मेने पराथी और इन को sudah के थेपले बना के दिये और नेक्स्ट वीक में आपको बताया था कि मैं जा रहे हूं गूमने कहीं, गूमने इंदेसेंस घर में छोटा सा फंक्षन है, ब्रदर है मामा का बेटा, उसके बच्चे का फंक्षन है, बेटा हुआ उसका, तो वहां जाना है, बहुत टाइम के बाद मैं इतना लंबा सफर क जारे हूँ डैली से बाहर राजस्थान. राजस्थान में जो प्रॉपर जगा है जब जाओंगी तो आपको लेके चलूंगी, तब देखना. तो मेरा सारा नान का परिवार वहां पे है, मेरे मामा है मामिया है, उनके बच्चे हैं, और ममी के साइद के चाचा चाची, उनके बच्चे सब वहां पर रहते हैं बहुत बड़ा परीवार है, बहुत बड़ा ना यह सारे रिलेटिव हैं, वो सब एक साथ जा रहे हैं, तो मुझे भी चांस मिलें जाने का इस बार, my God, grace, कितने अर्से से दिली वालों से भी मैं मिलनी पाई हूँ, मतलब पहले जॉब में फिर उसके बाद घर में और फिर दीरे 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 मैं सबसे कटी ही चली गई इवन कई बार ऐसा होता था कि दुखसुक में इंसान चला जाता है मैं दुखसुक में भी नहीं कई लोगों के पोहँच पाती थी तो अब कोशिश यही है कि जो फूट गई चीज़े जो नहीं कर पाई मैं पहले चीज़े वो अब धीरे धीरे शुरू करूँ अपने आपको उन चीजों में भी लगाऊं मैं कोशिश करूँगी कि मैं इंटच रहूं सबके और जाता से जाधा मिक्सफ होने की कोशिश करूँ क्योंकि अब मैं फ्री हुई हूँ अब मैं काफी टाइम के बाद मुझे एक ब्रेक मिला है ब्रेक तो नहीं कहूंगी जो मतलब अब ठीक है जॉब नहीं कर सकती हूँ तो अब ब्रेक ही है ना एक तरह से घरी समभाल रही हूँ और बच्चे इतने छोटे भी नहीं रहे कि मेरी जुरूत उनको हर वक्ती है ठ फुले करूंगी बहुत बख्वास कर लिए चलिए देखते हैं अब यह भाई साब उठे हैं ब्रश होगरा करेंगे तो आप इनको भूट लग जाएगी तो नाश्रावश्टा करवाती हूँ तो चलिए फिर थोड़ दें तक मिलते हैं आभी आपसे आती हूँ ना दो लिय है नाश्रावश्टा सभा हो गया है सैमे को भी करा दिया मैंने भी कर लिया अब मैं तयार हूँ हूँ आज मुहरत निकला है और के कपड़े ठीक कराने का तो मैंने उनको बोलके रखा था कि जब भी आप फ्री हो जाओ नए काम से क्योंकि सब को लालच होता है यार नया का काम को पहले प्रफरेंस दी जाती है तो मैंने का जब आपका सारा काम हो जाए और तब आपके पास टाइम हो मेरा काम शिवू करने के लिए को कि मेरे आल्मोस सारे ही सूट ऑल्टर पर पड़े है थोड़ा बोड़ी शेप चेंज हुआ है तो उसकी वज़े से कोई लूस कर करना है कोई टाइट करना है कोई कुछ करना है तो सब कुछ ही पड़ा हुआ है महां पर तो मैंने उनको बूला जब आप कम्फर्टेवल हो तो मुझे बुलाना मैं एक ही बार आके सारी चीज समझाते जाओंगी अब बीच मेरा जाने का प्रोग्राम बन गया तो थोड़े से सुख मुझे अर्जेंटली चाहिए तो चलिए एक बार उनको बताया हूँ कौन-कौन से सुख मुझे अर्जेंटली चाहिए तो उस रिसाप से फिर वो करके देंगे चलिए नीचे पहुच के फिर मनते हैं आपको हे बगवान अब चड़ियों उपर पूने तीन हो गए हैं मुझे कम सकम डेड़ गंटा लग गया सारा काम समझाने में हे बगवान और कुछ कपड़े हाथो हाथ भी करा के लाई हूँ जिन में थोड़ी-थोड़ी से लाईयां खुलबानी थी तो वो तो मैं हाथो हाथ करा अब भी भी चार-पाच दिन के रहे हैं लगेंगे कपड़ों में मैं बुटिक चलाती थी ना मुझे आल्टर के काम में यह होता था कि यह हाथ का काम है यह अपना करो और साइड करो तो जैसे जो दागा चड़ा होता था तो मैं देखती रहती थी कि अच्छा इस कलर का धा इसको साथ के साथ कर दें तो काम भी हो जाता था और फिर चुटकर फुटकर पैसे आते हैं अ इस से थोड़ा उपर का खर्चा निकल आता है जैसे चाय पानी हो गया या फिर अपना कोई रील का फॉल का या बुकरम का कुछ इन तरह के खर्चे निकलाते थे ते यार जॉब भी की है, पार्लर में भी किया है, ओफिस में भी किया है, रिसेप्शन का किया, टीचिंग का किया है, यहां तक कि स्टार्टिंग जो की थी, वो मेहंदी लगाने से की थी, घर घर जाके मेहंदी लगाती थी, पूरी लाइफ की पिचर सामने आ जाती है, चल ये यह जला हुए ने जैसे ही पसीना पड़ता है फिर से जलन शुरू हो जाती है चलो सांस ले बुटी पर ले जी यह देखिए यह था वो टॉप जुकल लाया था और शीशा कितना गंदा हो रहा है कर दिया साफ मीनिट का काम होताय आलस में गयतम होताय देखिए यह टॉप मैंने मेशों से और पहले में ने एकसल मनगवाया था पर एकसल में यहां फस रहाए था यहां से स्पे्स कन था अब मैंने ड्ल ऐब अलगा सब्सक्रणार तो मृगी मिजे कंफिर इना मृटी कमफर जैगिंग की बहुत कम्फटेबल है मैं सारा दिन पहन सकती हूं कही आना जाना हो कुछ करना हो में बहुत अच्छा लगता है इसको पहन के तो यह मेरा आज का लुक है कैसा लग रहा है बताना क्या मैं पहले से थोड़ी पतली लग रही हूं क्या आपको लगता है कि मैं कुछ समझ नहीं आ रहा है तो अब मैं जा दी थी मुमी कुछ खाने के लिए बनाने क्योंकि जब सब घर पे होते है ना तो लंच ब्रंच सब इकठा हो जाता है तो दिया को सुवे पराठी कहला दी थी उसके पापा को थेपले कहला दिये थे पर जिनको पराठों की आदत ह को उनका थेपले से क्या बनना है पर आज पराठे डॉक्टर ने मना कर दिये हैं अब बिल्कुल नहीं खाने हैं तो इसलिए उनको भूख लग गई थी दुबारा तो मैंने उनको साधे फुलके के साथ दाल क्योंकि डाल का यह आटा गुंदा हुआ था को लेन अटा गुंदा नहीं हुआ था तो डालवाले आटे के मै ने रोटी मना दरीigor कुछाए थी रोटी ऑना जगा थी तो उसके साथ उनको अच्छी लगी तो उनों ने उखा लिया तो वो जब खारे थे तो डिया को भी सबजी स्वाथ लगी थी तो दिया ने भी दो रोटी खाली साथ में बैटके तो वही मतलब कुछ भी जो बन रहा है खाय जाओ खाय जाओ वह वाला हिसाब रहा था मैंने जाल वाले आटे के एक प्राथी खाई थी तो अब बज गए है छे और मुझे और दोनों को लग हाई भी नहीं होंगी शायद तो आज नमकीन सेविया मैं कैसे बनाती हूँ वह आपसे शेयर करने जा रहे हो नमकीन सेविया यह मेरे पास रोस्टेड है एक कड़ी पत्ता आलू प्याज सुका धनिया नमक लालमिच और हल्दी और निभू पर से डलेगा और पानी जतना र आई चाई पी लेजिए चली जी चाई वाई तो पी ली है सब समीर दिया यहां से अब मैं जा रही हूँ तड़का लगाने अब मैं बना रही हूँ लोगिया रोंगी और प्लैक आए बीन्स जो भी कही है तैयारी मैंने कर लिए देखिए क्या-क्या समान में डाल रही मैंने लिए हैं तीन प्याज मीडियम साइज के पर हो सकता है कि डाई ही लगे तो मैं एक साइट कर रही हूँ तीन टोमाटर डिफरेंट डिफरेंट साइज के हैं थोड़ी सी हरी मिर्च और जिंगर कार्लिक पेस्ट अब पहले मैं प्याज चॉप करूंगी अब तबका कंप्लीट करती हूँ अब को कुकर को हमें एक से दो वसल करानी है और साइट पर साथ ही मैं चावल रखने जारी हूँ यह चावल में लिया ही हूँ एक ग्लास चावल यह मैं रखने चड़ाने जा रही हूँ तो अब किचन का काम यहां से खतम करके फिर अंदर जाओंगी फाइनल टच दे दिया था और यह देखिए यह बन चुकी है चावल भी मेरे बन चुके हैं और खिड़की पर बैठी है छप के लिए जिससे मुझे लगता है बहुत डर इसलिए मैं इनको अच्छे से पबर कर रही हूँ और यह बस खाने लगे हैं खाना और खाके है बुरा दिन ऐसी काम में इदर उर्थर इदर उदर करते करते में निकल गया तो मैं आई थी अब आपको गड़बाइ कहने के लिए तो गड़बाइफ्रेंड्स किल फे मिलते हैं नया दिन नहीं शुरुआत हैं तो प्लीज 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 लाइक शब्सकृब अंड़ the videos, bye!